बच्चों, आपके सामने सौ शब्द प्रति मिनट गति का डिक्टेशन दे रहा हूँ। डिक्टेशन से पूर्व जो आउटलाइन आ रही है, जो वाक्यांश बन रहे हैं, उसको भी दे रहा हूँ मैं। एक बार उसको देख लें अच्छे तरीके से, इसकी प्रैक्टिस करें और उसके बाद आप डिक्टेशन लिखें। मैं आपको आउटलाइन की भी प्रैक्टिस करूँगा ताकि आप स्पीड से लिख सकें। सबसे बड़ी दिक्कत, ये सबसे बड़ी सबसे बड़ी दिक्कत, दस से काटते हैं, सबसे बड़ी करके दिक्कत। यह है कि, यह है कि बिजली की दर, बिजली का सब चिन्ह हमारे पास, ये बिजली की दर मनोवांछित ढंग से, मनोवांछित और ये अंग लगा दें, मनोवांछित ढंग से। मध्य आय वर्ग, बहुत बढ़िया आउटलाइन है। माँ को आधा करें, यहाँ पर आप इसको आय बनाएँ, मध्य आय और व से काट दें, मध्य आय वर्ग। मध्यम आय वर्ग हो तो म करके मध्यम और ये आय और ये वर्ग लगाना है। <clears throat> बहुत बड़ी संख्या में, बहुत का सब चिन्ह है, बड़ी का सब चिन्ह है, संख्या में, बहुत बड़ी संख्या में। <clears throat> कम आय वर्ग, ये भी बहुत बढ़िया आउटलाइन है, इसको देखें। ये हमारे पास आय है और ये व से काट दिया, आय वर्ग हुआ। अब आपको कम आय वर्ग करना है तो कम काम की यहाँ पर बिंदी लगा दें, कम आय वर्ग। एक सीमा से ज़्यादा, एक सीमा से ज़्यादा, एक सीमा से ज़्यादा हो रही है, हो रही है। मिलने वाली, मिलने वाली, ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में विद्युत परियोजना, लाइन को काट के विद्युत परियोजना, विद्युत परियोजना, नई नई परियोजना, ये हो गया नई परियोजना। अब आपको नई नई करना है तो इसको रिपीट कर दें, नई नई परियोजना। करोड़ रुपया, कर से करोड़ और रुपया। उम्मीद की जा सकती है, उम्मीद का सब चिन्ह आधा करें, की जा सकती है। दूर किया जा सकता है, दूर किया जा सकता है। विचारणी है कि, विचारणी है कि आगे देखें, सिंचित क्षेत्र, सिंचित और इसी में एस टी आर लूप लगा दें, सिंचित क्षेत्र। विद्युत मंडल, विद्युत मंडल म से काट दें। कोर कसर, कोर कसर। लाभ हानि, लाभ को हा से काट दें, लाभ हानि। ये आपका उपयोग और लाइन को काट के उपयोगिता। बिजली संकट, बिजली का सब सब चिन्ह है, इसमें संकट लगा दें। बिजली संकट की स्थिति, बिजली संकट की स्थिति। विकास के लिए, विकास के लिए। <clears throat> वित्तीय वर्ष, वित्तीय वर्ष। मेगावाट, लाइन को टच करके गा और व को आधा कर दें मेगावाट। हर वर्ष। ताप बिजली घर, ये ताप बिजली का सब चिन्ह है, घर लगा दें, ताप बिजली घर। <clears throat> बहुत देर से, बहुत का सब चिन्ह है, इसी में देर से। नए वित्तीय वर्ष, नए वित्तीय वर्ष, वर्ष भी वर्ष दोनों से काम चला सकते हैं। लिग्नाइट, लिग्नाइट ना को आधा कर दें, लिग्नाइट। अरबों रुपये, डाउनवर्ड are से अरबों रुपये। <clears throat> औद्योगिक विकास, लाइन को टच करके औद्योगिक और वो लगा दें, औद्योगिक विकास। तो बच्चों ये आपकी <clears throat> आउटलाइन इसमें आ रही है वो है। अब आप इसको स्पीड से लिखें। सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि <clears throat> बिजली की दर मनोवांछित ढंग से मध्य आय वर्ग, मध्यम आय वर्ग <clears throat> बहुत बड़ी संख्या में कम आय वर्ग एक सीमा से ज़्यादा हो रही है। मिलने वाली ऐसी स्थिति में विद्युत परियोजना, नई नई परियोजना करोड़ रुपए उम्मीद की जा सकती है, दूर किया जा सकता है। विचारणीय है कि सिंचित क्षेत्र, विद्युत मंडल, कोर कसर, लाभ हानि, उपयोग उपयोगिता, बिजली संकट, बिजली संकट की स्थिति, विकास के लिए वित्तीय वर्ष, ये आप इसको वित्त वर्ष भी पढ़ सकते हैं। वित्तीय वर्ष के लिए आप इसको चाहें तो ऐसा भी कर सकते हैं, वित्तीय वर्ष। <clears throat> मेगावाट हर वर्ष <clears throat> ताप बिजली घर बहुत देर से नए वित्तीय वर्ष लिग्नाइट अरबों रुपए औद्योगिक विकास। तो बच्चों ये आउटलाइन इसी डिक्टेशन में आ रही, वो मैंने आपको दी। अब मैं आपको इसी डिक्टेशन को देता हूँ सौ की स्पीड से। अब आप लिखें सौ की स्पीड से। Yes start. सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि मंडल बिजली की दर को मनोवांछित ढंग से तय नहीं कर सकता। किसानों को बिजली की आपूर्ति कम दरों पर आवश्यक है ही। उद्योगों को भी बिजली की दर ज़्यादा नहीं बढ़ाई जा सकती, क्योंकि उससे उत्पादित वस्तुओं के दाम बढ़ेंगे। घरेलू वस्तु उपभोक्ताओं में सभी संपन्न या मध्य आय वर्ग के नहीं हैं, बहुत बड़ी संख्या में कम आय वर्ग के हैं। इसलिए उनकी बिजली की दर को भी एक सीमा से ज़्यादा बढ़ाना ठीक नहीं है। एक अन्य दृष्टिकोण यह है कि विद्युत से उद्योगों में सृजित होने वाले रोजगारों और उत्पादनों को अगर देखा जाए और इसी प्रकार कृषि में सिंचित क्षेत्र में वृद्धि और पैदावार बढ़ने को देखा जाए तो विद्युत मंडल का घाटा असहनीय नहीं लगना चाहिए। छीजत और चोरी को रोकने, बकाया वसूली को असरदार बनाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी जाए, किंतु विद्युत दरों को विद्युत मंडल की लाभ हानि की बजाय सामाजिक उपयोगिता के संदर्भ में ही देखा जाए। बिजली संकट की स्थिति से उबरना प्रदेश के विकास के लिए अत्यावश्यक है। गत वित्तीय वर्ष में प्रदेश में बिजली की कमी 417 मेगावाट आंकी गई है। हर वर्ष मांग में 10 प्रतिशत की वृद्धि भी हो रही है। अन्य राज्यों में प्रदेश को मिलने वाली बिजली का हिस्सा कम हुआ है। ऐसी स्थिति में प्रदेश में विद्युत परियोजनाओं को त्वरित गति से पूरा किया जाना और नई नई परियोजनाओं की ओर ध्यान दिया जाना जरूरी है। जो परियोजनाएँ निर्माणाधीन हैं उनमें एक रामगढ़ की गैस आधारित परियोजना है, जहाँ तीन मेगावाट की इकाई शीघ्र उत्पादन शुरू <coughs> करेगी और इसके बाद पैंतीस पॉइंट पाँच मेगावाट की इकाई तैयार होगी।
इस परियोजना को आगे विस्तार भी होना है। हालाँकि गैस आधारित होने के कारण उसे गैस के आवंटन की प्रतीक्षा करनी होगी। एक अन्य परियोजना सूरतगढ़ ताप बिजली घर की है, जिसका काम बहुत देर से शुरू हुआ है। गत वित्तीय वर्ष में 130 करोड़ रुपए और नए वित्तीय वर्ष में 170 करोड़ रुपए के आवंटन को देखकर यह उम्मीद की जा सकती है कि परियोजना अपनी निर्धारित अवधि में पूरी हो जाएगी। नई परियोजनाओं में एक धौलपुर की है, जहाँ काम अभी आगे नहीं बढ़ पाया है। <clears throat> यह वास्तव में चिंता की बात है कि लिग्नाइट कोयले का भंडार होने के बावजूद पश्चिमी राजस्थान बिजली के अभाव की समस्या से त्रस्त है। सबसे बड़ी रुकावट संसाधनों की कमी की है। इसे निजी क्षेत्र को बढ़ावा देकर दूर किया जा सकता है। एक तो विद्युत परियोजनाओं में लागत अरबों रुपए की आती है और कई वर्ष उन्हें पूरा करने में लगते हैं। ऊपर से अनिर्णय की स्थिति में ही कई वर्ष निकल गए हैं। उससे अनुमानित लागत भी ड्योढ़ी दुगुनी हो गई है। यह भी विचारणीय है कि किसी विद्युत परियोजना के बारे में निर्णय होने, निर्माण कार्य पूरा होने तक की अवधि में उस क्षेत्र में विकास की गति अवरोध रहती है। अन्य सुविधाएँ होने और विभिन्न प्रकार का कच्चा माल भी होने के बावजूद औद्योगिक विकास अपेक्षित गति नहीं पकड़ पाता। यही नहीं, जैसा कि हर वर्ष गर्मियों में सामने आता है, बिजली की कमी पेयजल आपूर्ति को चौपट कर देती है। इसलिए विद्युत परियोजनाओं को तत्परतापूर्वक क्रियान्वित करने और पूरा करने की ज़रूरत है। धन्यवाद बच्चों। इसको आप एक काम करें, डिक्टेशन लिखने के बाद इसको टाइप करें। टाइप करके आप मुझे दें ताकि मैं आपको जो भी गलतियाँ करते हैं उसके बारे में आपकी जानकारी में लाऊँगा कि आप क्या गलतियाँ करते हैं। ये गलतियाँ निकालने का तरीका है। अगर आप गलतियाँ नहीं करेंगे तो आपका मार्किंग भी अच्छा होगा और गलतियाँ करेंगे तो मार्किंग आपका कटेगा। तो सबसे मेरा विद्यार्थियों से निवेदन है, जो भी इस डिक्टेशन को लिख रहा है वो मुझे डिक्टेशन भेज सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर है nine four one four eight four two nine four nine पर। धन्यवाद।